शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें शिमार्ट के लिए सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब कीजिए। कि राम सिंग कलकत्ता पहुंचे तुम ट्रंकाल करवा देना और शादो नाम तुम बेंगलोड जाओ और जाते ही भीम सिंग जहवरी से मिल लेना जी सब और देखो तुम लोग बाकी सब बात अच्छी तरह जांते हो आप रहाना हो जाओ अच्छा सब लोग हुश्यारी से ज वयरो किया वावर पंटना किसी के साथ हैं और ना किसी के पर्टनर शेशनग आख के तुमने किसके साथ टकाने या-इलान किया है जानते हैं, जानते हैं, जानते हैं, लेकिन हमारा नाम शेशनाग है, जिसकी फुंकार में वो आग होती है, जो पत्थरों को पिगला कर पानी करते हैं, गुंगा, इसे नहीं मारना, सुनो सराफ, हम तुम्हें जंदा सरफ इसलिए छोड़ रहे हैं, कि तुम जा के अपने मालिक से ये कहोगे, याद से, चेशनाग ने अपनी हकूमत कायर कर दी, किस्से कहोगे? दया शंकर नाम है मेरा, दया अगर करोद में बदल जाए, तो लोग अपना नाम भूल जाते हैं, भूल लेके बारी तुम्हारी है दया शंकर, बूढ़े शेर की हकूमत, ज्यादा दिन नहीं चलते हैं, शिपाही की तलवार देकर बादशा की ताकत का अंदाजा नहीं दर्वाजे पे होगा, या तुम, चलकर हमारे दर्वाजे पे आऊड़ी, इतना वक्त ही नहीं बचा है शेशनाग के कोई कहीं आजा भी सके, इस वक्त भगवान को नहीं, ददू को याद करो, अगर बूड़े शेर का ध्रमा का पसंद नहीं आया तो दूसरा करूँ, नही दूसरा करें, महरा हूँ, महरा हूँ ददू, हम आपके शेरल में आगे आव, आव धिया ददू, ददू, हमें माफ कर दीजी माफ कर दीजी ददू, माफ कर दीजी शेर्शनाग, बुड़ापे में बाप की कमर जुख जाती है, और बेटे का कद बड़ा हो जाता है इसका मतलब यह नहीं कि बेटा अपने बाप का बाप हो गया ददू, हमें आपकी बेपना ताकत का अंताजा नहीं था नहीं, हम मामूली इनसान हैं, हमारी ताकत बेपना नहीं है फो तो वो उपर वाला है, जिसकी ताकत बेपना है तदू के गाउं से कोई राम रतना है राम रतना आए है आपके गाउं से जुर्म के उंचे सिंघासन पर बैठे के घतिर तोरे पिता एक-एक सीर ही पर न जाने कितने कटल किये हैं इसनू, तहार बेटवा के आपन दमाद बनावे में हमरा के घमंड है लेकिन दया संकर के पोता से हमरे बिटिया का कवनों संबंद आई हो तो काय संबंद नहीं हो सकत वो अपने बेटवा से पूछो पापू, हमें आज ही पता चला है कि बरसों पहले हम अपने बापू को खो चुके तुम तो शहर के वो बड़े रहीस हो न जिसने अपने काले काजनामों खून और स्मगलिन से नजाने कितने करों की दौलत इकटना कदक किया है हम स्मगलर हैं काला बाजार किया है और माली खटा किया है मगर मगर बेटा कभी सोचाए कि ये कौम काजना किया है अपने होलाद के प्यार खातिर तोरे कातिर बेटे लेकिन बापू, तौलत से ज्यादार, रामधन का आदर्स कहीं ज्यादा अच्छा है हम लोगन बंजर रती भर भी प्यार है तो छोड़ दो काले कारनामों के छोड़ दे अपनी जिन्दगी भर की महनत उठा कर रास्ते पर भेंग दे पर भगीरी का प्यारा उठा कर रास्ते दभीक मंगते पिरे इस बाद की खमाई से फीक मंगने का निवाला कही अच्छा है कि काले कारनामों के गदे रास्ते पर तो हर बेटा कभी ने चली कभी ने चली में अरे सुन रहे पगला गया है किसकी बास सुन रहे ऑए कि यह वह अरे हम तो बुआबे में सठिया गया है जूटे आदरसों की पट्टी बन गई हम लिए नहीं सुनेगा बैटी तु एक काम कर बबबा को लेकर हमने संग चली आज आज आएगा चल बैटी सुसूर जी बूल गए चोली से उतारते वाँ आप ही नहीं शिक्षा दीची कि पती की चलों में स्वर्ग होता है हमें हमें आज पर वो इशिक्षा याद है यहां देर सुसूर जी शामरतन आज तोरी पिछाएगी विसात्मों अपनी उलाद को हार कर्चा रही अर्मनीक बात यादर्ट नहीं अर्मनीक यादर्स वालों को सिर्फ ठोकर मित्वी और कुछ नहीं द्यासंकर की इस बात को याद रुखना याद रुखना अरे वे तींचा बनाना अरे वे तुम इस आदमे को जानते हो अधिया शंकर पास के गाओं में इसका बेटा और बहु रहते हैं फंद्रह साल के बाद उनको मिलने के लिए आया है द्यासंकर की बेटे हो हाँ सत्यवादी राम रतन इस हत्यारी द्यासंकर की द्वार पे कैसे हैं रोज के गाओं के ठाकुर भिक्रम सिंग ने हमार बेटी के साथ बलातकार किया है द्यासंकर बाबू कुनों नई बात नहीं है राम रतन इतु इस दुनिया का उसूल है कि गरीब की जत अमीर के पेरों तलिर रोंदी गई है अरे हमार बसंती ने आत्महत्या कर लिया है एक कायर बाग की बीठी और कर भिका सकती है तुम मुझसे बहुत नराज हो मैं जानता हूँ लेकिन मैं तुम्हारी अदालत में एक प्रार्थना लेकर आया हूँ राम रतन ये गल्यूग है और इस गल्यूग में सत्यूग के विचारों का पचार मत करो गल्यूग की लाओ में समाज आओ सारे दुख खुद बखुद जलकर खाक हो जाएंगे मैं तुम्हारी साब बादों को मांता हूँ द्यासक गर बाबो अब मांते हो अब मांते हो राम रतन और तेर में बुठी आई तुमको उसक्त तुमको विचार नहीं आया जब जब मेरी बेटे को तुम कम्रा कर रहे थे उसे कहा कि मैं मेरी गलत रास्ते का मसाफिर हूं मेरे साथ नदे अपने आदर्शों का चश्मा उसकी आँखों पर चड़ा दिया वो बगावत कर बैठा और यह भूल गया कि जसकी खिलाब वो बगावत कर रहा है वो उसका अपना बात है उसका अपना खून है मैं बहुत फर्मिन्दा हूं देया जंकर बाबू खेर हमने तो बेटा कमा कर बेटे का बेटा पाया अगर तुमने तुमने क्या पाया नाहीं देया जंकर बाबू नाहीं मेरी बेटी की आत्वा तोरा से इंसाफ मांग रही है जाम रतन जो हमारा लोहा मान लेते हैं वो हमें नाम से नहीं बलकि दद्दू कहकर पुकारते हैं मुझे हुकूमत मंजूर है मुझे इंसाफ चाहिए दद्दू इंसाफ चाहिए अब करने के आया है भाईए इंसाफ इंसाफ हाँ हम शहिंशा जहांगीर तो नहीं लेकिन हमारा इंसाफ उससे कम भी नहीं होता विक्रम सिंग बहुत अच्छे शहजादे बहुत अच्छे लगता है तुने अपना हाथ किसी जोच्छी को नहीं बताया वरना विक्रम सिंग की हवेले की तरफ आने की जुरत नहीं करते हैं हम हाथ की लकिरों से ज्यादा अपने हाथ की ताकत पर भरुसा रखते हैं विक्रम सिंग राम रतन की बेग्याने स्वर्थ से हमारे इंसाफ को पुका रहा है और हम यहां फैसला करने आए हैं फैसला और विक्रम सिंग से हाहाहा शायद तुझे पता नि भाईये कलियों को बनाना हम ठाकरों का पुष्टैनी शौक है तेरी कुछ बहन है कि रखता है तुन्हें अपनी मौत का मुद्ध मेरे अपना शिकार है खुद मार कर खाता है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह झाल! कि जार देम यैंभल मुर्ग यो लुख अजा प्यूब जा आическиеस लुब पॉब ये लुब ये वी वी बुब ये वी ये लुब ये वी जार इस मर्द को इस लाइक बना दो कि आएंदा किसी मासूम लड़की की इससत लुटने के काबिल ना रहे आए यह वजागर सिंग गैंडे किसी ताकत वाला आदी मुजरिम और कातिल यह वकालत की दुनिया में सबसे ज्यादा पितरती और शातिर दिमाग देवी लाल संगटन का पर्मानेंट वकील और इनसे मिलिये मिस्टर सराफ कहने को फाइस्टर होटल का मालिक लेकिन सोने चांदी हीरे जवारत की स्मगलिंग का सरकना और यह है मिस्टर पी सी अपने शैर के हर जुए खाने शराफ खाने चंडू खाने से अपने हिस्टे की बोटियान उचने वाला और यह हैं शेशनाग वैसे तो कपड़े की मिल और ट्रांसपोर्ट कमपनी का मैनेजिंग डारेक्टर है लेकिन अपने नाम की तरह ही जहरी ला और इसके बोडिगार्ड के तौर पर यह गूंगा जो मुह से तो नहीं बोल सकता लेकिन अपने हाथों से दुनिया की हर अलानिया कहता है कि सकते बाजार में चलने वाले सिक्कों को कोई भी चश्मा लगा कर देखो उसमें इसी की तस्वीर दिखेगी हर मुझरिम जर्म का सिरा इसकी चौकर तक तो पहुंचता है मगर उसके बाद ना जाने कहां गुम हो जाता है लेकिन अब यह संध्या का सूर है इसका पोता वजरंग हाथी की ताकत लोमड़ी की चलाकी और चीते जैसी फूर्टी का मालिक है दादू की जगह संभालने के लिए इसे हर तरह की ट्रेनिंग दी गई है यह और्गेनाइज़िशन इतना वेल और्गेनाइज़ है कि हम 10 साल के बाद भी किसी की गर्दन प और इन लोगों के लिए रेसिस में हिरा फिरी करता है अब इंसिटूट कर अपनी महभूबा के साथ हिंदोस्तान से बाहर जाने की कोशिश में है जेंटलमें अगर हम इस आदमे को काबू में लाकर सरकारी गावा बनाने में काम्याब हो जाते हैं तो दादू के फॉलादी किले में हम बारूद बिचा सकते हैं इसका नाम याद रखेगा यलाश कराची और वहां से कैसे लंच तैयार है वो सामने मगर के लाश अपने देश से दूर जाकर हम खाएंगे क्या इस बैग में दो करूर रूपए है काफी है सुद्गी भर के लिए बजरन तो ये किसी रेस के घुड़े की लगाम नहीं है कलाश हमारे और गानाजेशन के रुपए है बाववा के होते हुए कोई नाखुन की मैल भी चुरा कर ले जाएं ये मुम्किन नहीं हमसे भूर हो गई ये भूल नहीं गद्दर है कलाश और गद्दरी की सजा है मौत नहीं पजरन्ग प्लीज हमें जाने दो हम तुम्हे कूण उक्सान मैं पहुचाईंग फश्वर्ण प्लीज हमें जाने दो ने तुम्हारे मौत हो कलाश अगर सिंदा बच्छर जाना चाते हो तो तुम्हें अपनी मौत को मारना होगा अगर मुझे हटा कर जा सकते हो तो जाओ केलास, सोर्षते क्या हो केलास उठाओर यवालवर और चलागोली उठाओर यवालवर केलास उठाओर यवालवर चलागोली केलास केलास किसी औरत पर हाथ उठाना बच्रम के उसलों के खिलाफ है इसलिए कान खुलका सुन लो तुम्हारी आखोंने ना कुछ देखा है ना तुम्हारे कानोंने कुछ सुना है यूं समझ लो आज की रात तुम्हारी सिंदेग में आई ही नहीं याद रखना आज एक वरत के खुन का पाप भी मजबुरन अपने सर लेना पड़ा बाइग उठालो बाइग उठालो लाशो को ठीकाने लगा दो आज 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 मंगलवाद 25 जनवरी 1952 में पैदा हुआ पाप का नाम सौदागर सिंग शहर रामपुर मौहला कादियां मकान कादर बिल्डिंग ठीक है ठीक है ठीक है लाब ठीक है ठीक है हजार बार तुम पूछ चुके हो हजार बार पता चुका हो ठीक है और हजार बार मैं पूछूँगा और और हजार बाद तुम जवाब दोगे ताइस मैं पूछता हूं मेरी जवानत का नहीं हो रही कहलाश के खून के लावा और किसने चुन किये तुमने किन मौंग हमने कोई जुर्म नहीं किया था चार देश धाम का सोने नहीं थी आप सोने तो एकीस के उमर में पहला खून चलती हुए गाड़ी से नदी में एक आथ ही गिर गया गाड़ी के उस टिपे में तुम भी थे तेंग दूसरा खून हरी राम जाओ रही तीसरा खून अब्दुलहफीज कारदार चौथा देविद ब्राउन पाचवा जून खिरके अधरवाद भबन करके पंदी प्रसाद उसके सारे बच्चों को जन्दा जला दिया भाइप पूशेट तो नहीं किया इस तब जूट में इस तुम ने किया तुम ने किया तुम ने किया तुम ने तुम गलस आद्मी को पकड़ लिए हैं साइच्ट ने किया थोड़ देओ और अब कह का में टर्कार जानते हो जालते हो जानते हो कि डैस्पेक्टर को कि जोश में लाओ ये सर और जगाई देखेड़गो राइट सार मेरा नाम रवी मलोतरा सी बी आई ऑफिसर और स्पेशल ड्यूडी फरमाईए मैं आपके क्या सभा कर सकता हूं आप इस शप्त कुछ जानते हैं जी नहीं कौन है आपका भाई नहीं आपका भाई और शायद इसे तो आप पहचानते होंगे अब कैसे हूज है अब कैसे अबी सरन अभी तक इन बनावटे तस्विरों के छक्कर से लगये अधिक इसे तस्विर में बहुत मिलती हैं चिंवे किसी का सर है और कि दर्ट किसी क tietव ओठ ये इस टुक बहूत घिसीपीटी है आप अपने आपको बहुत होश्यार समझते थे ल आप शायद बजरंग की ताकत को नहीं जानते हैं पुझ आगर की जबान खुलने दीजे वह अभी जान जाएंगी मिस्टर मलोत्रा आप एक सरकारी नौकर हैं और इस वक्त सरकारी वक्त के साथ-साथ एक शरीफ आदमी का वक्त बरबार कर रहे हैं गुद्डेंग मिस्टर बजरंग आप लोगों को सिखाय जाता है मूँ बंद रखना है हमने सीखा है मूँ खुलवाना जिस दिन जाकर की जबान खुलेगी आपके बंद हो जाएगी एए एए साहे बहादूर कि अधिर आपके अधिर ना बबुआ को कभी धंकी मत देना तुम भी ललकाने की कोशिच मत करना वर ना वर वबुआ या वर अधिना कांदी की देश में इंसा की बात उचित नहीं है कानों हो वाई सिविया आफिजर रभी मलत्रा राम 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 कानून की मुहाफिज होकर गयर कानूनी बात अच्छा लगता है क्या तुम गलत जगा है वे बिटा हम तट्व हैं जानता हूं क्या जानते हो तुम अब जवानी की जोस को काबू में रख जंदगी में कभाव अगर कोई विगड़ी विबात बनाए क्या हो तो जवान और ताकस नहीं उद्धी से काम लियो बहुत बहुत काम की चीज है सुना लाइं ऐटम बंब कोई ताकस से नहीं बना रहा उदी से बना रहा उदी से तुम जिस विदान बचाने के लिए अपनी जान को खत्रे में डाल गयो वो तुम पहचानने तक के लिए भी तयाद नहीं तुम्हारे माते पर गुनाओं की इतनी लकीरे हैं कि अब तुम पानून के शिकंजे से अपने आपको बचा नहीं पाओगे आज नहीं सुकल कटेरे में खड़े होकर तुम सच बोलोगे और जितने असाब हुआ फासी का भंदा सुर्प तुम्हारे गले में ही नहीं बजर अगल से काम लो हो जागा अगल से अगर तुम सरकारी कवाब बनोगे तो हम तुम्हें फासी के फंदे से बचाएंगे पजरन की गोली से बचाएंगे और तुम्हारी पूरी हिपाज़त करेंगे अब तुम्हारी जान को कोई खत्रा नहीं हम तुम्हारी निग्रामी सक्च सक्ष पहरे से करेंगे अब हम कवाही देंगे सब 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 बता देंगे ताएंगे वेल दैन गंपत्माने से कहीं तो नहीं लगी आपका निशाना कभी गलत हो सकता है सार गोली पिस्तॉल पर लगी लेकिन हाथ बच गया आईए प्रताब नाराएंग जी पुझाजर के मुझ खुल गया है चाहिए पयान ले लीजे उससे मुबारक हो अफिसर बहुत मुबारक हो अब बजरंग कानून के शिकंजे से बचने ही पाएगा जी हो नहीं सकेंगे जो मेरे बजरंग के सांसों को कैट करना चाहते हैं कि मुझसे मेरा कलेजा चीन कर मुझे जीदेजी माड़ा ना चाहते हैं मैं सब को मिटा डालूंगा उन सब पने इस तो नाबूत करके रख दूंगा अधा भी नीचलेगा उनका अगर बाबू तुम सिर्फ इतना करोगे उजागर तक पहुचने की कोश्य करो पुलिस केशन पर इतना सफ पहरा है दादू कि उजागर तो क्या उसके साय तक पहुचना मुश्किल है वकिए गबू यह काम मुश्किल है या नामुम्किन है नामुम्किन जैसा ही है नहीं नेपोलियन ने कहा है कि इस इस संसार में कोई काम नामुम्किन नहीं है और हमें उसकी बात पर पूरा विश्वास है मेरा नाम भावना भरदवाज है और मैं एड़ोकेट घंब प्रकाश भरदवाज की एकलोती बेचे हूँ हिंदुस्तान के जानेमानी सरकारी वकील प्रताप नाराहिन सेंग की असिस्टेंट हो और आज पहली बार अदालत में हाजर होने जा रही हो ओनर अरे पापा आपके आँखों में आतुँ बहुत दिनों से आँखे सुखी थी न आज तेरी खुशी के बहाने डेली हो गई है बगवान तुझे काम्याब करें बेटी जूट की दुनिया में सच को जगाने जाले है प्रभू तेले बेटी की सहायता करना अनून की सहायता कर रहा है उजाकर सिंग्ध उरानर लीहाजा अद रखास्त है किस्ट के खुद के जुर्मों में पर मुम्किन पानुनी रियायत बर्टी जाए को सीग्व थैंक्य ओनर पुजाकर सेम्व तुम मिस्ट्रोड बजरन के लिए काम क्या करते हो हम बजरन के कारवार में की मदद करते हैं साहिए कारवार या कारवार इनका पूचा जाका नहीं करते इंद भी उस तो बताओ बोलो अंदर गाव पर सामान की ढुलाई से लेकर साहब बड़े बड़े होटल चलाते हैं जे तारे जुगा खाने शराब खाने तर्टा बाजार रेस सब काम करते हैं बड़े बड़े मिल टांस्पोर्ट कंपनियां हीरे जवारात सोना चान्दी की स्मंगलिंग हर काम हर काम हर काम मिसा भी नहीं कहाए इन तमाम कामों में तुम मिस्टर बजलन के किस तरह से मदद करते थे आई अब्जेक्ट यूर ऑनर इन सवालात का मौजूदा मुकदमे स कोई तालुक नहीं अगर मुल्जीम के गुनाहों को तफसीर से बयान न किया गया तो यह कैसे पता चलेगा कि आज मुल्जीम के सर पर जो काम्यावी का ताच है उसमें कितने गुनाहों के मौती जड़े हुए हैं यू में कॉंटिनियू है थैंक्यू यूर ऑनर है तो उज सब्सक्राइब करो जाहिए 27 अगस्त की रात को कैलास अपनी महबूबा के साथ बहुत सारा रुप्या लेकर हिंदोस्तान से बाहर भाग रहा है तो बज़रंग मुझे अपने साथ लेकर वहां पहुच गया जहां से कैलास और उसकी महबूबा भाग रहे थी तो लूए तुम्हारी अंखों के सामने कैलास की हत्या की हम द squish है मेरे आंक्र कर्म की और देटन समय है। gauche जानता था कि परोपना मूघ को है इसलिए उसका मूघ करना जरूम भी था है रहूर है और वितनेस थेंक यू मिस्टर परताब नाराइन यूर अनर लंच ब्रेक में सिर्फ दस मिनट रह गए हैं अगर मैंने अपनी जिरा शुरू की तो मेरे सावालात का सिलस्रा बिखर जाएगा इस निये मेरी आदालत से दिर्फास्त है कि मेरा क्रॉस उउग्जामिनेशन लंच के बाद हो मिस्टर परताब नाराइन एनी अबज़ेक्शन लो अबज़ेक्शन यूर रॉणर मिस्टर देविलाल आपकी दखास मंजूर की जाती है अदालत दो वज़ तक बर्खास की जाती है तेंक्यू यूर ओनर लगता है इस पार बजरंग नहीं बच पाएगा फिरताब नारायन ने बहुत अच्छी जिराखी इससे होट रो है देविलाल क्या करता है सर्वादा बंद कर लो सर बजरंग के सलाथ खारे सबूत आपको कहा से मिले इस केस के बारे में आपको कुछ कहना चाहेंगे आपको कुछ करना चाहेंगे आप मिस भादा भरतवाज है प्रताब नरंजी ने कहा है कि ये लिफाफा उजागर को दे दो और उससे कह दो कि इसमें लिख्यूई बाते गौर से पढ़ ले क्योंकि देविलाल इस केस को उधेरने की पूरी कोशिश करेगा अब अरे आप मेरा मूग क्या देख रही है फूर्ती कीजिए प्रताब नरंजी ने कहा है जी कौन है आप अंदर कैसे आई जीव जारे देवेने सरकारी वकील की असिस्टेंट है प्रताब नरंजी ने कहा है इसमें लिखी बातों को अच्छी तरव पढ़ लो और अपनी आदाश काजा कर लो गुर क्या रही हो हाँ अपनी बच्ची और पत्नी को भूल गये क्या है जवाब दो जागर से इने है क्या यह वही आदमी है जिसने तुमारी आखों के सामने कहराश का कतल किया कि नहीं मैंने कोई कतल होते नहीं देखा मैंने किसी को कटल करते नहीं देखा किया पभते हूं जिखिए भिएतर पाप रहे लीचे ठाप प्रताप नारएं चाहते है त 걸 आपना बेन गर सब्सक्ति चाहते हैं कि ना इस लुट पाकी हो गया है मैं इत्जा करता हूं इस अधालत को कुछ देर के लिए मुंत्वी किया जाया और यॉर अनर मैं आपके चेंबर में इससे कुछ बात करना चाहता हूं योड अनर मेरी गुजारिश है कि वो बात्चीत मेरी माजूद्गी में हो थोड़ी देर के लिए अदालत की कारवाई मुद्वी की जाती है तो बड़ाया जेन बभुआ तो दद्दू घर चलाएं चला बागी सब कुछ तो वकील साथ सवाल लही है चला बजरंग का ये पैगाम तुमने उजागर सिंग तक क्यों पहुंचाया एक खुनी को तुमने कानून के शिकंज़ से क्यों निकल जाने दिया क्यों क्यों जजज साथ आप मेरा विश्वास कीज़े इनिके आदमे ने दिया था अब वो आदमी हवा में गायब हो गया गुम हो गया कहीं मैं पूछता हूं तुमने कितनी रिश्वत ली इसके लिए बजरंग से रिश्वत मैंने कोई रिश्वत नहीं ली आप खाम का अर्जाम लग मैं तो कहता हूं कि मेरे मुझ्जिस दोस्त आपका मेरा और सब का समय बर्बाद कर रहे हैं ठीक कह रहे हैं आप मिस्टर परताफ नाराय चश्म देगवा का बयान बदलने से आपका मुकदमा तो खुद बखुद खारिज हो जाता है जजज साहब मेरे मुकदमे पे तो कब कर दिया जाए इसने कानून को धोका दिया है चश्म दीद गवाह को गुम रहा किया इस रखी ने इन में से आप एक भी इल्जाम थाबित नहीं कर सकते क्योंकि तब जूट है मुझे मेरी वेवकुपी का कसूर बार ठाया जा सकता है लेकि मैंने रिश्वत लेकर कानून को धोगा नहीं दिया, खुए गलत का महीं को नहीं किया है फिर जूट बोले है जसा फिर जूट बोले है मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि बार कॉंसी से परमिशन लेकर इसका लाइसंस जब्द कर दिया जाए ताकि एक कभी सिंदगी में वकालत न कर सके लेकिन जाट साथ सरकारी वकील ने आप पर इश्वत लेकर कानून को दोखा देने का संगीन इल्जाम लगाया है इसकी तहकीकात होगी तब तक आप अब अकालत नहीं कर सकती इसा मत कीजिए और अनौर मेरे पापा आप लुग जा सकते हैं थैंकियो सर फिश्वत में लिए तो क्या आप बजरंग से शादी कर दाव सुझे हैं तो ये खाबर तुम तुक पहुंच गही पापा लेके मैं निर्दोश हूँ पापा मेरा विश्वास करो वो सब जूटे है पापा पापा तु कहते हो ना के जीत हमेशा सच की होती है 네 मेरा विश्वास करो बापा मेरा विश्वास करो कहता है पापा का तुम कंपनी पे製ी पूरा विश्वास है का सब्सक्राइब करणाई नो नो नोि नो पापा पापा ने पापा सब को भी सुस्था कि तर आपनी बेटी पर कोई विश्वास नहीं रहा है जूट कामों में है क्या सची है किमत कितनी तर देखना चाहो तो बादार में आके देखो बलतकों से कहां आती है समझ में दुनिया जिन्द की क्या है किताबों को हटा के देखो ताकत है जिसके पास अदालत उसी की है दौलत है जिसके पास अदालत उसी की है दौलत है जिसके पास अदालत है जिसके पास शराबत उसी की है दौलत है जिसके पास अदालत है जिसके पास अदालत उसी की है जुनिया से गर दरोगे तो दुनिया सताएगी जितना कोई दबेगा ये उतना दबाएगी उन सर उठाओगे तो ये सर को जुकाएगी सर को उठाके जो चले सर को उठाके जो चले इजद उसी की है ताकत है जिसके पास अदालत उसी की है कॉक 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 किसमत है एक फरेब गरीबी है एक गुना अरे जिस दिल में होसला है जिस दिल में होसला है वही दिल है बेपना कोई फकीर है न यहां कोई बादशाद हिम्मत है जिसके पास हुकूमत उसी की है हिम्मत है जिसके पास हुकूमत उसी की है आकत है जिसके पास अदालत उसी की है है जिसके पास हुकूमत उसी की है जिसके जिसके पास हुकूमत उससे बचस्टन इसके भारत उसपलत उस Cassidy जिसके पास हे जिसके आए मिलती है राम चंद्र को बनवास की सजा इता को जो सलीब दे ये वो समाज है किसे कहानिया है अहिन साथ के सारे बोल गान्दी को कत्ल करने का अब भी रिवाज है सच्चाई आग है इस आग में नचल तेरा समाज है सीथी दगर नचल तकदीर कुछ नहीं तकदीर को बदल किसमत जो खुद बनाए ये किसमत उसी की है तकत है जिसके पास अधालत उसी की है दौलत है बेपना तकत है बेपना दौलत है बेपना तो इज़त है बेपना दौर कट बे बना है, तो ताकत है बे बना, वो इजट बे बना, हम्मत है बे बना दाकत है बे बना, जो बड़के खुद उठा ले, ये दौवर उसी की है, टाकत है जिसके पास अदालत उसी की है तांकत है जिसके पास अदालत उसी की है पुछना चाहता हूं तश्रीफ लाइए थैंक्यू क्या देख रहें आप यही के बजनक से मिले रिश्वत के पैसों से मैंने सोने चांदी की इन्ते खरीद कर कौनसी दिवार में चुपाकर रखी है सवाल मुझे पूछने है आपको नहीं सवाल पूछने की बजाए वरन क्यों नहीं लेआया आप खेर पूछे पहले आप अपने माते से एक सो एक बल मठाईये लड़कियां अपने चेहरों को खुबसूरत बनाने के लिए नचाने कितने कितने जतन करते हैं और आप अपने खुबसूरत चेरे को खाब खाब बिगाड़ गए आप खुबसूरती पे लेक्चर देने आये हैं या सवाल पूछते हैं पूछता हूं पूछता हूं यह नाश्ता आपके नौकर का है जी नहीं मेरा रात का खाना है लेकिन अपूछता आपके सरकारी बखेश सहावीय समझते हैं कि मैंने बजल से लाख रूपया लेकर इस ताजमार दे खर्च कर दिये हैं चलिए मैं आपको बताती हूं कहां खर्च कर दिये हैं यह मार्बल और चंदन का बात्रूम जिसमें हीरे चुपाकर रखे हैं मैंने देख लिया आई और दिखाती हूं मैं और यह हमारा भंदार घर रसोई घर अब हम रोटी गेहों के नहीं खाते सोने चांदी कानी शुड़ करती है आईए आज तीन महने से इस ताज महल का किराया नहीं दिया गया अरे मुझ क्या देख रहें निकाली हगरियों लगाईए मैं मांती हूं कि मैंने एक बेज़कूफी का काम किया है लेकिन किसी भी कानूम में नहीं लिखाए कि बेज़कूफ को कोई सजा मिले अब आपके मन में जो आय कीजिए लेकिन इसी वक्त यहां से दफा हो जाईए और मुझे मेरे हाथ पर छोड़ दीजिए अब आपके में लुचाए मैंने आपको जाने के लिए कहा था कैया तो था लेकिन भूक वापस ले आई क्या समझ ले अज घर को होटेल लगता है आपका घुसा अभी तक धंदा नहीं हुआ होगा भी नहीं आप मुझे कसूरवार ठहरारा चाते है शौक से ठहरा लीजे ना तो मैं आपको कुसूरवार ठहराना चाहता हूँ और ना ही मैं इस इरादे से यहां आया हूँ क्या कहा तुमने मैंने अर्स किया है कि भावना पर जो भी इल्जामात लगाए गए थे वह सरसर बेबुन्याद हैं भावना बजरंग के जाल में फसाई गई इमाख खराब हो गया है तुमारा उसने रिश्वत लेकर बजरंग को फांसी के फंगर से बचाया है मैं उसे सिं पापा अपनी आंखों से देख लो तुमारी बेटी बेगुना है उसने किसी पापी का साथ नहीं दिया पापा नहीं दिया काश आपने आज के दिन के अज़िदार क्या होता पापा ओडर ओडर नो ख्राइंग यह पहली अदालत है जिसमें मुझ्रिम के बजाए वकील को जो हो जाते हूं कि अ celui कि ये सब आपकी वज्य से हुआ है मैं जानती हूं अगर आपके जगो कोई प्रताब ना आपने जैसा होता तो पाथा नहीं क्या हो जाता है कि यह आणि हो गया उसपर हो इस पने बज़ए जो नहीं हुआ उस पर रो रही हो मैं कहा रो रही हूँ मैं तो खुश हूँ यह खुशी है तो ठीक है फिर आप यह खुश हो जाते है तूलेट ऑफिस के लिए जगह खाली है दास प्यारी भ्रहमचारी मैं मेरे पास समय नहीं मैं बहुत बिजी आदमी हो हाँ क्या कहा है आपके पती किसी प्रिंट के साथ भागें तो आप ही ढूंड लीजे ना हालो हालो जी देखें मैं दो पांच हजार का काम नहीं करता हाँ आपके तकलिफ है आपके मूह में नहीं मुझे तकलिफ है आपके तकलिफ है आप एक घंटे के बाद फोन गीजीगा एक आना तो अब आपने रोमाइंस की बात करेंगी वही जो हमेशन होता है बिगनिग में I love you love you I hate you hate you I love you love you मैं देख रहा हूँ जी, बहुत देर से देख रहा हूँ, बच्चा नहीं हूँ, हाँ, अरे उमर गुजर गई देखते हुए, हाँ आपके मुँ में, खाक आई, उढ़ गया ना ठककन, अरे हसार बरकाता बेटा, ओवर एक्टिंग मत किया करो, लेकिन सुनते है थोड़ी हो, करो, और करो, बहन जी, आप किसी जासूसी कंपनी से है, कोई जेम्स बांडी, देखे बाहर वो जे दफ्तर के बारे में बांड लग बिएरी भाईया, तीन महने होने को आए, और एक भी क्लाइट नहीं आया, तीन महने से आपका किराया भी नहीं दिया, मैंने, किराया, कहती हो भाईया, और बात करती हो किराया की, बैठो आप देखो मेरी बेहना रही बात क्लाइंट की उपर वाला बहुत बड़ी चीज़ है आज नहीं तो कल कोई ना कोई क्लाइंट जरूर आएगा अरे भाई दास-भिहारी आ कि क्या हाल आपके मुळा आये ताहर जाहां का दर्श इनके जिंगर में बाबा ये बहूत अर्व अबड़ी बहुह हरे हमारे एक अजीज चौदा बरस से कतल के जुर्म में जेल कार जब उनकी रहाई का वक्त आया तो उनके हाथ से एक और कतल हो गया किस बार वो बिल्कुल बेकुसूर है हाँ अक्बर लाला है मेरा नाम मेरा नाम भाफना है मैं वकील हू तुम्हारी खबा भषा मेरी जजों के सामने से लाल रा लेकिन कभी किसी जलील अज और एक और बवफाई यह नहीं लाला कि dolphins नीज की हुआ और बेवफाई और बच्चलन है और नामि है बवफाई का तुबाई का हर जगडे पसाद की जढ़ है और और अ अधम को तो अ जन्नत से भी निकल वादिया था कंबखत और ने हां पीर पेगंबर को जनम देने वाली और ती तुमें जनम देने वाली भी तो इक और थी ती क्या वो भी बटजात और बचलन खामोश बचलन और बचलन और बचलन अगर यह सलाख न होती तु मेरी मां के बारे में ऐसे कर भी क्या सकते थे चोटू जैसे मासूम इनसान का कदल करके तुमने हाँ मासूम वो एक चोटू हरामखोर मासूम एक मासूम मेरी पिविक और एक मासूम वो खबीश की ओलाद यूसुफ खान चैलर और एक मासूम सूम आख खूब दमाऊ यहां से मेरी तरफ देखे बगैर मेरी बाध्यान से सुनो कौन हो तुम जग्गू कैदी नंबर 432 अगपर लाला बेकसूर है तो फिर तुमने पुलिस को बयान क्यों नहीं दिया जेलर की डर से इस हाथसे में जेलर का क्या हाथ है जेलर की शेय पर ही तो छोटू ने अगबर लाला पच्छूरे से वार किया ज्छूरे से वार अगर मेरी बात का यकीन ना हो तो जेलर साब की मेज के नीचे रख्योए बक्स में देख लीजिए वो नुकिला छुरा वही है ओ यार आप अगबर लाला को बचा लीचे वो बहुत मेक आदबी है आयो मिस भावना मोका वारदात पर कोई खास बात मालूम पड़ी जी नहीं कुछ भी नहीं जेलर साहब भावना जी इस केस को हाथ में लेकर आप अपना नाम और वक्त दोनों खराब कर रही है आप थे कहते हैं जेलर साहब वैसे लाला के पिछले केस की फाइल आपके बाद दरूर होगी है रिकॉर्ड रूम में है आप देखना चाहती है क्या अगर आपको तकलीफ ना हो तो अजे इसमें तकलीफ की कौन सी बात है मैं मैं खुद लाकर देता हूं शुक्रिया बड़े बड़े जलील और बेशरम देखे हैं लेकिन तुम शायद मैं शायद उन सबसे ज्यादा जलील हूँ क्योंकि मैं तुम्हारी वकील हूँ ना चली जाओ यहांसे पत साथ दफाह हो जाओ वर्ना वर्ना क्या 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 करोगे अगर एक बार मेरे मुझ पर फुपने लेकिन एक बात याद रखना के आज मैं उस दफ तक यहां से नहीं जाओंगी जब तक तुम जबान नहीं खोलोगे क्योंकि मैं चांती हूँ कि तुम बेगुना हो बोलो लाला थोड़े तुम पर छुड़े सिवार क्यों किया था लाला अगर तुम खामोश रहकर फासी प अगर आप आप सच जानना चाहती है तो सुनिये मेरी मेरी पुराने सजा खत्माने वाले ही थी कि पुराने जेलर का तबातला हो गया और नया जेलर यूसुफ गान परसकी जगह पर आ गया और पहले ही दिन जब वुम आयने पर निकला तो उसके साथ जोटू भी था यह बहदूर सिंग्साब ट्रक में पीला माल ले जाता था दस साल वागी है है और यह अन्तोणी साब इसका दस-बारा दारू का अजड़ा था एक दिन घर्दी यासी हो गया माल में काल मिला डाला दस बारा उद्रीच खलास है था साल चार साल बागी है और अकबर लाला अपनी बीवी को खालास किया एक दिन लाला साम के वज़ाए दूपेर को गार आ गया उसका बीवी किशी और के साथ दाव पेज करता था साथ पाठान का बच्चा से बरदास नहीं हुआ हमला किया आदमी तो भाग गया अपनी बीवी को चीर के खुद पुली स्टेशन आ गया 14 साल चुटने में जिरफ बो महिना खबीर की हो लाद अरे पाठा का है पुच्चे अरे रुप्चा हराम सारे और तुझे दिन नहीं छोड़ूगा तुझे दिन नहीं छोड़ूगा पुराना हिसाब किताब है अराम सादा कुटा मेरी पूरी कोशिश के बावजूद हाशी से बच गया आप उनको आर्डर करो आप उन साले का एक मिनिट में खटिया खड़ा करता है क्या तुम क्या करोगे आप उनको छोटा मत सम्झो आप उनका नाम छोटू उस्ताद है क् आप खाली कफन का बंदवस्त करके रखो बागी काम अप उनका क्या हाल है की इंकॉंग देड़ो तुमारा दीवी बहुत खुशुरत था क्या अरे नाम कौन लेता है आप उन तो खाली पूशता है उसके साथ वीस्तर में कौन सो एला था अभी इसकी अउलाद धेड़ो तू पावली कम है क्या तो तेरा बीवी दूसरे के साथ हेरा फेरी करता था किसी लिए वो दूसरे के साथ सो होती थी पावली कमना मर्द साल हाथ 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 यह कि दिन्हित दू किया है कि दिन खखिक है एप लिया ब气 यह कर्ण। कर दो कर्ण। पके लिए भार देदिक कर्ण गोरी वंकर्दट कर्द कर्ण। कर्ण। आ कर्ण। अक्बर लाला को छोटू का कतल करते हुए मैंने अपनी आगों से देखाए को की एट सो बीस चश्मदीद गवा अदालत में पेश हो चुके हैं यूर उनर इस सिर्षे में मुझे का एक छोटा सा नोक आपके सामने पेश करनाहे आ लिए फ्यूत्य लेजु सका है मग्तूल चोटू इसी इलडा़क का अदमी था अभ मुल्सिम के ये कहना कि उसने इन पर हमला किया मैंध मजाग सालबता है जैसे कि कोई एक हाती कहे के चुए ने उसकी जान मारने की कोश्च आखा इस तरसल यॉर आउनर यॉर वित्निस मेडम गुसाखी की माफी चाहती हूं यॉर आना मेरे इस हरकत का मतलब सिर्फ अदाल को जहनशी कराना था कि जब किसी हमलावर के हाथ में कोई हत्यार हो तो इसका कदुबूत कोई माइने नहीं रखता मुझ जैसी कमजोर आउरत के हाथ में जैसे ये मामूली सा हत्यार आ गया तो सरकारी वकील प्रताफ नारेंजी जैसे सेहतमन आदमी भी घबरा गये बिल्कुल उसी तरह मक्तूर छोटू ने जब मुल्जम पर हमला किया था तो इसके हाथ में भी एक हत्यार था जूट है ये जूट है ये उसके हाथ में कोई हत्यार नहीं था सरकारी वकील साब तो ऐसे कह रहें जैसे वह वहां खुद मौजूद थे ये रहाना मैं अदालत से दर्ख्वास करती हूं कि इस नुक्ते पर रोशनी डालने के लिए जेलर यूसेफ खान साब को एक बार फिर अदालत में हाजर किया जाए आप अदालत को बताएंगे के छोटू के हाथ में कौन सा हत्यार था खुद बोलती है आप उसके हाथ में हत्यार था जिसे उसने मुझ्य परकासिलाना हमला किया था और वो हत्यार है यह चाकु जी चाकु अनके पास कहा से आया है इस पॉइंट बी नोड़िड यूरानर इन एक सुबीज गवाहों में से किसी ने भी ऐसी चाकु का जिक्र नहीं किया है जो यह महतरमा कर रही है इक्सक्ली यूरानर इन तमाम गवाहों ने सच कहा था मगर आधा सच और इसकी वजह है जेलर साब कर डर ये जेलर यूसफ खान साब वही शक्स है जिनके लाला के मरूम बीवी के साथ ना जा इस ना लुका थे यूरानर जेलर साब अक्पर लाला को हर हालत में फासी के तक्ते पर देखना चाते थे इनके दिल में लाला के लिए नफरत के साथ साथ डर भी था क्योंकि जो आदमी अपनी बीवी को मौत की सजा दे सकता है वो छुटने पर इनके गर्दता हाथ भी डाल सकता था दिहाजा इनोंने अपनी चाल चली और छोटू को लाला के पीछे लगा दिया अगर लाला मर जाता तो जेलर सहाथ उसी रात को जशन मना लेते अब छोटू मर गया तो लाला को फासी लगवा करें जशन मनाने के सोच रहे होंगे जैसा कि अदालत जानती है कि दफ़ा तीन सो अतीन के तहत अगर कोई मुझ्रम कतल की सजा के दौरान एक और कतल करते तो उसकी सजा सिर्फ फासी है यहां तक कि मसी अपील भी नहीं हो सकती याराना अकपर लाला जैसे पांच वक्त के नमाजी को कातल बनाना इन ही का कानमा है याराना मैं अदालत से पूछती हूँ कि पेशे में मांदारी की कसम खाने के बाद कब तक बेमानी का सहरा लिया जाता रहेगा कब तक कानूं के मुहाफिज कानूं के मूपर कालिक पूचते रहेंगे और कब तक बेगुना लोगों की गर्दन के नाव के फंदी तयार किया जाती रहेंगे कब तक याराना आखिर कब तक अब मैं इसे जादा कुछ नहीं कहना चाहती हूँ इस नतीजे पर पहुंची है कि मक्तूल छोटू का खून मुल्जिम के हथो अपने बचाओ के सिलसले में हुआ है लहाजा अदालत अकबर लाला को छोटू के गतल के इल्जाम से बाइज़त बरी करती है और जेलर यूसुफ खां को खिरासत में लेकर जुदिश्यल इंक्वारी का हुक्म देती है मैंने आप से बहुत कुछ ताहरी की है मुझे माफ करते ना वरना मेरा खुदा भी मुझे कभी माफ नहीं करेगा आज से मेरी जिंदगी आपकी अमानत है हाँ वकिल साहिबा और ताने पर लाला अपने जिंदगी आप पर कुर्बान करते गा यह यह सच्चे मुसल्मान का कॉल है वकिल साहिबा वकिल साहिबा बहुत खोश्चों थोड़ा से रूलो वकिल साहिए वकिल खोश्चों देखा अपांच श्चों अब फिलि यताद्त जै भोले ना जी मैंने अपने चार जनम इनके साथ पाद दिया हाँ कितने जनम चोदा जनम चोदा जनम हाँ यह आप ज़रूर अपने डारी में नोट की देगा हाँ भूलना मत भूलना मत हाँ मैं चलती हूँ जै भूलना जै भूलना नजरिया तीर चलाए गमरिया खावल खाए जवानी जब भी आए किसी को यार बनाए जवानी जब भी आए किसी को यार बनाए ना तुम हो तुम ना मैं हूँ मैं हुई है हालत ये कैसी नजरिया तीर चलाए कमरिया खावल खाए जवानी जब भी आए किसी को यार बनाए ये जिसको यार बनाए उसी का साथ निभाए मैं साथर हूँ तुम नदिया हो हमारा मिल जरूरी है नजरिया तीर चलाए कमरिया खावल खाए जवानी जब भी आए किसी को यार बनाए ये जिसको यार बनाए उसी का साथ निभाए हाए खाए हाए ये बनाए नशीला मदमाता मौसम खुलावी आदूराता है तुम्हारा रूप नदी जैसा तुलगती प्यास जगाता है तुम्हारी प्यास पुछाते को मैं बखले बन के लहरा हूँ हुच ऐसे बादल में पानी मैं तुमसे ऐसे जुड़ा हूँ नजरिया तीर चलाए कमरिया सौबल खाए जवानी जब भी आए किसी को यार बनाए उस्सी पाल असने बहाए ज़िसको यार बनाए उस्सी पाल असने बहाए चुक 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 आइस्पा आइस्पा चुक बुला चुक मैं पे मुल्यात के तुता प्रत्व जूडिक लगार्श वार्भ से लिए डार्ट जार्ट करून कर रार कि वरने ले रुशिए विए प्राट कर दो दे में पार है तुम तो बिलकुल ही आउट हो गे थे तुम वो ने सभावगना भरदवाच तुम यहां खाना खाने आये हो या लड़किया ताक नहीं है वो तो इंडिया की बहुत मशूर वकील है और उसकी तस्विताद सारे अख़वारों में चपी है तो उसकी तरफ आखे फार फार के क् वद्धा भी दोगेना चलो खाना खाओ ये लो हटी चपाओ भावव जी हलो मेरे शिदा हूं तुम चांसी कि राली होगे यहां खुष्किता मोटिया वाली तरकार चा तो भी पटका मारेया प्रताब नवान दी तुस्ची बांदी वजा दिती बावची बावना जी शाध यहां तो बादना तो आदे ना ला, इस पर जल जिना मेना हाथ मेला लो अलो मैं थोड़ी अफ्राइब, थोड़ी पजाई तो हुड़ी तुल्डाई कर शुटे, हाथ भी जादे मैं भी उससे हाथ मिला कर आथा हूँ तुम बैठो यहाँ, हात में लाने का इतना ही शौक है, तुम उस्से बंजा लडा लो यहाँ तो बैठना ही मुश्लिल हो गया हाँ, अच्छा एक मिरट रुको, मैं को इंतसाम कर गया कुछी मीक साथ हाई बज रहाए भज रहाए भज रहाए भज रहाए दद्दू, आज अखबार मां जौन वकिल लड़की का फोटो चपा है उन तो प्रताब नाराण जैसी चोटी के वकिल को पचाड दिये से अब, बहुत समझदार लागत है तो? क्या है दद्दू, देवी चाचा की उमर होई गई है हम सोचत रहे, अब उनका रिटार कर दो तो अच्छा है ना ही भजबा हमरे संगठन में एक बार आने के बाद कोई जीत जी रिटार ना ही होई सकत है और एक बात और एक खुसरत जवान औरत की अपने संगठन में सामिल करना भूसे के ठेर में चिंगारी फेंकने के बराबर है अब भवा एक बात अपने गिरहन लियो एस संसार में हर बड़े आदमी की बरबादी की पीछे हमेशा कौनो न कौनो औरत का हाथ रहा है पद्दो शायद यह भूल गए हर बड़े आदमी की तरक्की के पीछे काउनो न कनो औरत का ही हाथ होता है लगता है बजरंग आज किसी खूबसूरत गड़की की जवानी पर मर मिटा है इसलिए उसे अपनी गोद में बिछाने से पहले आपकी गद्दी पर बिछाना चाहता है तुम पूल पसंदाया, Beautiful तुम अंदर किसके अजादत के आए बबवा को कही आने जाने के लिए, किसी की परमिश्न की ज़रुद नहीं पड़े है... और यहां आने के लिए, परमिश्न की ज़रुद है और आपके दिल में आने के लिए? ओ, Shut up Old beautiful बबववा को हुक्म सुनने की नहीं, हुक्म देनी क्यादत है सुनो मिटा आप जिन्देगी भर भूलती रहेगा, हम सुनते रहेंगे लेकिन इस वक्त अब हमारी सुनिये अब हमारी वकिल बन जाइए, हमारे साथ काम कीजिये हम अपनी बेतना दॉलत से आपके किसमत बदल देंगे ठोकर मारती है तुम्हारी इस गंडी दॉलत पर, ठेक या फिल तीरी चीज़र गनाथ जाने से पहले एक बात सुन लिजिए बबववा ने जिन्देगी में जो कुछ भी चाहा है उसे हासिल किया है अब आपको तो हमने प्रीलो चांत से चाहा है चल्दी किसमत की फिर मिलेंगे प्रफ़ा आए पनान आप आप तब आप आया है हां यां थैंकिए पाप नाफ्ता लगाई दिया है आमो जी चल दी से समान बादो पाभुजी तप्रेट राख देजिए पाभुजी कैसे है डॉक्टर ने जवाब दे दिया है पारबर आखे खोलते हैं पारबर आपको पूछते है रभी तू आगया पेटे कल्पना कहा है मैं यहां हूँ अंकल बेटे कल्पना बड़ी शुशी लड़की है पर जानता हूं भाभुजी आपार आंकी बेटा समय नहीं है मैंने अपने दोस्तर अगुनास को वचन दिया था कि उसकी प्यारी बेटी की सारे दुमेदारी मुझ पर होगी मैंने इसे पड़ा लिखा कर बड़ा तो कर दिया है अब इसकी शादी बातें बात में कर लेंगे बाभुजी पेटे, मेरी अंति निचा है कि तुम कलपना को द्यालो लेकिन अपजी अब और कुछ मत बोल देजा पेटी कलपना मैंने तुम्हारे बाप को जो बचन दिया था वो आज पूरे कर दिया अब तुम्हें की पत्नी हो गई और ये तुम्हारा पत्ती इस गाट को भवनकुन की गाट से भी ज्यादा मजबूत समझना बेटा इसका इस दुनिया में कोई नहीं है इसको अपने दाथ ही लेकर जाने बेटा हे राम, हे राम, हे राम आप ची अंकर, अंकर आज की एक और काम्याभी पर मुबारक बाद कौन? वदूर, देखी तो हैं आपको दिल जान से चाहने वाला कोई पसंद आए गे रूपर? शाजा आपा एक मने टुकिये, साब आए गये भावनय मिर साब का फोन है अलो, भावनया, कैसी हो? हद कर दी तुमने रभी, कितने दिन लगा दिये घर पी रहना, मैं अभी आ रहे हूँ ने, भावनया, तू मत आओ, मैं आता हूँ उफो, जल्दी आओ, फोर रसे पेश्टर रामू, रामू, ये तुम्हारी मालकिन है, इनने घर दिखाओ, मैं अभी आता हूँ ये भावनय मिर सब कौन है? जी, वकील है, बहुत बड़ी वकील है, आपकी दोस्त है अच्छा, सभावकी बहुत अच्छी लगता है, तुम्हारी साब से ज्यादा तुम ही पसंद है सोने कुछ सोना ही कहेंगे, मालकिन इतर तो नहीं कहेंगे ठीक कह रहे हो तुम, घर देखे बाबजी की मौत के साथ अगदीर ने मुझसे एक और मज़ाद किया मतलब? मेरी शादी होगी मेरी, कैसे यह जूट है? नहीं, भावना यह साथ चलिए मुझे बहुत अबसूस है लेकिन मैं मैं मुझपूरत हूँ कुछ मत बोला, चलिए जाओ पाढमा पाढमान, जो मैं मैं हमेशा बीशा के लिए बैद, पागमान के चले जाए, यहाँ से परेड़ी चल जाओ क्या बात है डॉक्टर, चुपके हो, बोलो डॉक्टर मुझे क्या बिमारी है, मैं मौत से नहीं डरती, बात मौत की नहीं है भावना, जिंदगी की है, तुम्हारी कोख में एक नहीं जिंदगी चर्ण ले रही है, तुम मा मनने वाली हो, बार качеrès ये बारी है, रुम्हारी के जात मोधे." पहना, जो तुम्हारे लिए वर्दान होना चाहिए था, वो आज श्राफ बन गया रहा है भाया, ये क्या कह रहे हो तुम ये मेरे पहले प्यार के निशानी है तुम्हारे प्यार के निशानी? तुम्हारे लिए कलंग बन गई है भाया, इस कलंग को जनम मत करें नहीं भया, नहीं, नहीं मैं उसे चनम दूँगी, जरूर दूँगी, भया मैं से अपनी गरती के सजा नहीं दूँगी, नहीं दूँगी फिर भी लोग उसके नाम के साथ एक गंती गाली जोड़ना है, भया परणा, तुझे जो फैसला करना तू कर, लेकिन एक बाद में विचार कर ले, प्लीज फूल में पच्चों को पढ़ाने के लिए टीचर की जरूरत है मैं सोच रही हूँ, मैं वो नौकरी कर लूँ घर का अकेल अपन काटने को दोड़ता है, आपकी क्या राय है? मेरी राय लेना जरूरी है क्या? आपका भी तो कोई अधिकार है मुझ पर, अगर आपके मर्जी ना हो तो मैं तब मेरे बात करना, तुम्हें भी सारी बाते रात कोई सुचती है मुझ से थोड़ी से बात करना भी आपको बोच लगता है सोना, मैं सोना चाहता हूँ लाइक बजा दो, और तुम भी सो जाओ जब से यहां आई हूँ, मैं सो ही तो रही हूँ तुम जब तुम मुझे भागल करतो होगे बाँ जाओ तो परिशानी, घर में आओ तो तुम्हारी बगबग तुम मुझ मैं याता मैं क्या करूँ, कहां जाओं और जब पोश्च समगने के बाद यह खुद अपने बाप का नाम पूछेगा तो कि इतियास कवाह है कि बाप के नाम के बगयर भी तरही मा ने अपने बच्चों कुपाल पोश्कर मसिया बना दिया आ था महीनों से तुम यही कह रहे हो, बताओ, भापना कहा है वठना मैं यहां हूं भावना, भावना महीनों से मैं भावना की तरह सुम्हें धून रहा हूँ, कहां ती तुम मेरे तिन का हिसाब मांगने वाले, आप कौन है क्या, तुम मुझसे पूछ रही हूँ जी हाँ, आप से पूछ रही हूँ मैं कि मेरे ओफिस में एक जिम्मदार पुलीस ओफिसर, ये गुंडाजरती क्यों कर रहा है नहीं, भावना मैं यहां एक पुलीस ओफिसर की तरह नहीं है मैं तो तुम्हारा अपना रवी बन कर रहा हूँ आप भूल रहे हैं रवी साब अपने पन का वो रिष्टा आप बहुत पहले तोड़ चुके हैं और आज मैं वो कर्स पुरा किये देती हूँ यह नहीं आपके चिठिया जो आज तक आप मुझे लिखते रहें और जिने मेरी खोल कर देखा भी नहीं अब आप जा सकते हैं नहीं मैं तुम्हें नहीं जाने कुआ तुम्हें मेरी बात सुननी होगी जब कोई शरीफ लड़की किसे से बात करना ना चाहे तो आदमे की शराफत इसी में है कि वो सबर तस्तिना करे तुमने मेरा हथ नहीं पक्ड़ा शेर की दुम पर हाथ रखा नहीं सहे बाहदूर हमने हमेशा शेर को जो बुड़ों से पकड़ा है चैरे ये मेरा ओफिस है मचली बाजार नहीं अब आको क्या चाहिए ऐ बीटिफुल हमारा नम रभी मलत्रा नहीं पजरंग है हमसे बत्तमीजी करके भी तुम सही सलामत हो इसका मतलभी ये नहीं कि हम तुम से या तुम्हारे खानून से ड़ते हैं बलकि इसलिए कि हमने तूट कर तुमसे प्यार किया है और जिस बुठ को हम एक बाद सज़दा करते हैं उसे हम तूटते नहीं तलके अपने प्यार की गर्मी से तिखला देते हैं ये बुठ तूच जाएगा कभी फिगलेगा नहीं और आइना मेरे आफिस में कभी कदम मत रखता आज के बाद हम नहीं तुम मेरे दर्वादे प्याओगी प्यूटिफुल मैं तो परिशान होई गई परिशान कर रहा है तुमें आरे वो ही भोलू के पिता जी भला और कौन परिशान करेगा मुझे शराब पिता है क्या नई नई शराब आप नहीं पिता है वो तो सबाब का रसीया है अच्छा मेरा तो अच्छे कपड़े पहनना ही मुश्किल होगे अभी बीजी वो क्यों चब भी नहाय धोएके बढ़िया कपड़े पहनू मूरा ओ भवरे की तरे पीछे-पीछे मन राने लगे है इन पत्यों को अगर बसमे करना हो न दी बीजी तो नहाय धोएके खुस्बू लगाए लो अगर बसमें लगे है अकिला पन मिका दो ना मिका दो ना मुझे एक बात कहनी है हाँ मुझे एक बात कहनी है चराओं को पुझा दो ना अकिला पन मिता दो ना अकिला पन मिता दो ना मिता दो ना अकिला पन मिता दो ना तुम्हारे वात से आकाश से धर्दी पे आई हूं पहर कर चांग तारों को गुलाबी राख लाई हूं यहां जीना तिखा दो ना मुझे एक बात कहनी है हां मुझे एक बात कहनी ले चरामों को पुझा दो ना पुझा दो ना अकिला पन मिता दो ना मिता दो ना लाला लाला मिता दो ना मिता दो ना तुम अपने हूं मुझे दे दो मेरी पुखियो मुझे लो तुम तुम अतने हूं मुझे दे दो मेरी पुखियो मुझे लो तुम नशाओं में महबता अंधिरा के तुखियो तुम मुझे औरत बना दोना, मुझे एक बात कहनी है चरामों को पुझा दोना, पुझा दोना मुझे और दोना, पुझा दोना, पुझा दोना ला ला ला, ला ला ला, ला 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 हलो, सर्फ पता लग गया जैक कहाँ चिपा है वही जो उस बच्ची को कितना करके लेगा था जी, तुम सब वही रुको, मैं अभी आता हूँ अज़ा येश्या एक दिने एक एक खेल टैवे बच्ची मुझे दिखाए दी बिद बिल्कुल मेरी बेटी के दर आप वही मासो मीरत हुरुपी सुन्दर मैं उसके पास आया बस पांच ही मिनिट में मैं उसके साथ इतना घुल मिल गया जिसे वो मेरी अपनी ही बेटी हो मेरी अपनी ही बच्ची हो मैं उसे सीने से लगाये चल पड़ा सिस्टर कब रात भी थी कब दिन भीते मुझे कुछ भोश नी रहा जब भोश आया अपने पुलीस ती है सिस्टर यार करना जूर मैं कि मुझे मलू नहीं था सिस्टर तो बच्ची के माब आपको तुमने ख़बर क्यों नहीं दी कर 12и की तुमने लाक रुपे चिठी में लिख कर मांगे चि… मुझे इपना नाम संय नहीं था मैंू जिठी कैसे लिखूंगा सिस्टर तुम सच कह रही हो कि बच्ची को वापस करने किले तुमने कोई रुपे नहीं मागे और इसमें कोई हाथ नहीं था जिस्टर में अपनी मरवी बची कर्समखंगा कहता हूँ सिस्टर कि बच्छु अधर कसू हो सिस्टर में कसू है उस सिर्फ ये कि मैं और उस बच्छी को एक बाड की निराव से देखा मचे बचालो भाड बच्छालो जिसटर बचे बचालो सिस्टर, बचालो, बचालो सिस्टर Jack अकर तुम बेगुना हो तुमें तुमें रिहा करांगी Thank you sister God bless you मैं अपने नीजी काम से नहीं आया हूँ सुना है आप जैक का केस लड़ने जा रही है ठीक सुना है आपने और इसे बचाने का इरादा भी है किसी बेगुना को बचाना एक वकील का फर्द है ऑफिसर बेगुना और जैक माई फुट यह देखो रहीम, राम, दुर्चन, भीमा नाजाने कितने नाम है उसके और हर नाम के साथ एक भायानक जुम की गहानी जोड़ी हूई है नाजाने कितनी मासूम बच्चियों को खिर्नाप करके रेप करके उन्हें विदर्दी से मौत के घाद उतार दिया उसने लेकिन यह सब, यह सब समझने के लिए एक मा का दिल चाहिए है जिसने अपने कोक से बच्चा पैदा किया हो और वो दिल, वो दिल तुम्हारे पास होई नहीं सकता यह जलील इंसान आज तर पगड़ा नहीं गया था और आज जब पूरे सुबूत के साथ यह कानून के शिकंज में आया तो आप इस दरिंदे को बजाना चाहती है कर यह यह आपका फर्ज बनता है ठीक है, अगर यह आपका फर्ज बनता है तो शौकस इसे पूरा कीजिए गा मिस्टर बर्मा ज़रा यह केस फाइल कर दो भाया मैं आपको आफिस में मिलूँ ठीक है जैक परसु तुम्हारे केस की पहली तारीख है यह समझो कि परसु तक तुम आजाद हो जाओगी तुम्हारी दिर में बच्चों के लिए जो जगा है उसे रोकने के लिए यह लोहे की सलाखे नहीं होगी जाओगी वकालत नामे पर दस्तखत कर दो ताकि मैं मुकदमा लड़के तुम्हे आजाद कराऊ जैक तुम ने कहा था कि तुम पढ़ना लिखना नहीं जानते हां फिर यह क्या है हां तु यह चाहता था कि मैं तुझे रिहा कराऊ अरे मासुम बच्चों के कातल मैं तुझे फादी पर चड़ा दूंगी अरे मासुम बच्चों के तुझे फादी में जान्या आजाए तुम पर चाहिए अरे में अरे आजाए आज़ोगाग! मैं कर दो! बज़ा घंध भाइब आस प्टारव जाँ भाइब शुजा कि भाइब ऊतुर जाएब अगया अधड़ो तो जातुर जातुर दाएब झी माुड़ों जा। जाओ उसे चल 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 अज़ मुझे जोड बोला है इस वक्री की पच्चीना मुझे जोड बोला है मेरी वक्री मुझे दोगा देती है जोड बोला इसमें जाक के दस्तकत है उसके लिखी चिट्टी से लिखावट मिला लीजीगा मेरी ख्याल से जाक को सजाद दलाने के लिए यह सबूत काफी है अब जादी उन्हें जाक को दोगा दिया है जाक तेरा खून चूज जाएगा जाएगा इसमें तेरा खून तेरा राहे हुआ मलती यह साब की सूर अनुट में रख दो यह कंबल यह भी ले जाओ भावना भर्दवाश मेरी अपनी धावना, कभी-कभी हालाद सिंदगी को ऐसे मोर पर ले आते हैं, जहां चाहते हुए भी आदमी कुछ नहीं कर सकता, मेरी शादी भी ऐसी एक मजबूरी थी, लेकिन हकीकत तो यह है कि तुम ही मेरा पहला और आखरी प्यार हो, तुम्हारा अपना, क्यावी सामो, एक चाह लाओ सामो कहा मर गया है? मेरे हाथ लगाने से चाही का स्वाद नहीं बदल जाएगा, आजकल कुछ ज्यादा बोलने लगी हो तुम, अगर खामोशी इतनी ही पसंद थी, तो किसी पत्थर की मुरद से शादी कर ली होती? तुम जानती हो, इस शादी मेरे लिए एक मजबूरी थी, मजबूरी? एक ऐसे मजबूरी है, जो दूसरे के जिन्दगी बर्बाद कर दे? क्या बर्बाद होगी हो तुम, पहने के लिए माखान है, पहनने के लिए कपड़े हैं, नौक चाकर हैं, क्या नहीं दिया मैंने तुम्हें? एक पत्नी को उसका पती नहीं दिया, बाखी तो सब कुछ दिया है, यह दीवारे हैं, जो काटने को दॉटती हैं, वो बिस्तर है, जिस पे लेटते ही काटे चुबने लगते हैं, फूल तो मेरे बिस्तर पर भी नहीं गलपना, ठीक कहते हैं आप, मेरे और आपकी दर्मिया और है ही क्या, एक ऐसा जजबा, जो न दोस्त है न दुश्मन, एक ऐसा कारवा, जो गुजरत चुका है, लेकिन अब तक हम दो लोगो अपनी गुबार में लपेटे हुए हैं, मैं पूछती हूँ, मैं इस्ती ही नापसंद थी, तो पिताजी से इंकार क्यों नहीं कर दिया कुझे साथ फेरे देकर ले आए, और घर में एक शोप इसकी तरह से सजा दिया, फेरे भी कुछ अर्माल हैं, कुछ सपने हैं, तो वक्त के रोती तो जानवर को भी मिल जाती है, अब मर्दों का क्या, कहीं भी जाकर मुँ मार सकते हैं, लेकिन एक पत्नी, जो अपनी सिंध अधिना मिले, तो वका जाए, क्या करें, कल्पना मुझे तोश मत दो, आलात ने मुझे जहां डाल दिया है, मैं उसे अपकिसम समझते दोगत रहूं, आलात का बहाना मत कीजिए, आपने मेरे का धोका किया है, मतलब ये, आपका पहला और आखरी प्याद, एक बात याद र आपना नहीं से सकती, नहीं से सकती, मिस्रिस कलपना मलोतरा, ये, मैं अपनी पती को तलाक देना चाहती हूं, तलाक? देखे मिस्रिस मलोतरा, तलाक हमारी भारती सबिता से मेल नहीं खाता, मेरी राह है कि आप एक बार फे धन्र दिल से सोचे, अपने पती को समझाने की का पट्टा अपने गले में डाल चुका हो उसकी शादी के एक अरसे तक जिसकी पत्मी अपनी सुहागरात मनाने का इंददार कर रही हो उस आद्मी को कहां से समझाये जा सकता है तो बात यहां तक बढ़ चुकी है मिल्टा मिलमो उट्रा अगर आप उस लड़की को जानती है तो मेरा ख्याल है कि आप को उसे मिलना चाहिए अगर उस लड़की में ज़लत भी गहरत है तो इसकाऽ करें सोगे मेरा तो ख्याल है। *** वृम्ला की एक शादी तो उसका पता मुझे दे दीजे, मैं ऐसे समझाने की कोशिश करूँगी, ठीक है, आप नोट कीजिए, मिस भावना भरतवाज, आड़ोकी, जी, आपके पती का नाम, मिस्टर रवी महलोत्रा, CBI ओफिसर, क्यों, चुपके हो गई वकीर साहिबा, बोलिये, है कोई गैरत आपके इचासत देती है, कि एक शादी शुदा आदमी की रखेल बनके, उसकी ब्यातर का हट छेना जाए, एक पती-पत्ती के जिवन में जहर घोला जाए, इसका जवाब मैं देताँ, मिस्स कलपना मलोत्रा, आपकी जिंदगी में जहर मिस्ट भावना ने नहीं खोला, बल मेरे जिया, मेरे जियाती मामले में तकल देने का तुम्हे कोई हक नहीं है, निख जाओ यहां से, आई जिन दिखा जाओ इनकी गुस्तागे के लिए मैं माफी चाती हूँ, मैं अपनी सफाई के लिए, किसी वकालत का सहरा नहीं लूँगी करने हैं, आप यकीन करे, ना करे, यह सच है, कि आपके पती के साथ, उनकी शादी के बाद, हम दूनों के बीच में कोई संबंद नहीं रहा आज मैं आपको मचन देती हूँ, कि मुछ पर कुछ भी बीच आयए मैं आप दोनों की जिन्दगी में कभी नहीं आउंगी कभी नहीं आउंगी मुझे माफ करतो भाईया तुम्ही थपड मारने का मुझे कोई हक नहीं था क्या करूं माबाप का साय तो पहले ही उच चुका था फिर मेरा चीन गया और आज और आज जब तुम मुन्य की बात करने लगे तो मैं पागल से हो गई मुझे थपड का गम नहीं मेरी बेहना मैं तो मैं तो सिर्फ यह पूछना चाहता हूँ कि और कितने जख मुझे लोगी अपने कलेजे पर अब मैं किसी के साथ वास्ता नहीं रखूँगी मेरे पास मेरे जीने का सहारा है मेरा मुन्ना जबसे तुमको मेरे निगाहों में सारी दुनिया है मेरे दाओं में सारी दुनिया है मेरे दाओं में प्यार उत्रा है आसमानों से प्यार उत्रा है आसमानों से जल रहे है चराब राहों में जल रहे है चराब राहों में तु मंदेरों में रोशनी बनकर मेरी तनहाईया सजाते हूं मेरे आँखों से देखते हूं जी मेरे होटों से मुस्कुराते हूं बोलते हूं मेरी सदाओं में सारी दुनिया है मेरे बाहों में मेरे तक्दीर के सितारा ने तुमको मेरे ली बनाया है तुम है वो जीत मेरे चाहत की खुद को खाया है तुमको खाया है रंग उड़ने लगे बजाओं में सारी दुनिया है मेरे बाहों में जिसको पूजा है आज जूनिया है तुम से खाप की हकिकत हो ये दुआ है तुमारे हर दुनिया है मेरे दुनिया से खुबसूरत हो रत दिन हो तुमी दुआओं में सारी दुनिया है मेरे बाहों में प्यार उत राए आसमारों से जन्द हे है चराह राहों में बारे दुनिया है मेरे बाहों में लाला-ला-ला बला-ला-ला कर व किस वल दो सिक है तर्क टाडर दिर संदो झारि頭 उड तो कि इम ये खितना वाल माजी माफ करना मैं मजबूर था जहर इतनी तेजी से बढ़ रहा था कि मुझे मजबूरन आपकी बच्ची के हाथ पर काटने पड़े आप चाहें तो उससे मिल सकती है जाहें मेरे बच्ची ये बगवाल ये क्या कर दिया मेरे चंपाक मेरे चंपा को क्या दो गया नहीं चंपा मैं तुम्हें ऐसी मजबूरी की मौद नहीं मडने दूगी भाया पता लगाईए इस कंस्ट्रक्शन कंपनी का हेड आफिस कहा है मेरा महबू भी बनकर मेरा महमान आया है आव आव बीटफू आव वेलकम तुम तुम इस कंपनी के मालिक हो जिया इस कंपनी का मालिक तो जरूर हूँ मगर आज आपका गुलाम देखे मिस्ट्र बच्रंग बड़ी मुदद से इंतिजा था इस घरी का लेकिन कंबक्स दिल ने आज ही धुका दे दिया सच मनिए अगर आपके आने की खबर पहले दिये होती तो शहर के सब खिला हुए फूल आपके कदमों में होते और हर फूल एक मजबूर बेसहारा लड़की के खून से रंगा होता में से बच्रंग मतलब आपके कमपनी के घटिया मटीरियल इस्तमाल करने के बाद जोबिल निंगिरी है उसमें दबकर एक मजबूर लड़की जिन्दगी भर के लिए अपनी मजबूरी करने वाले हाथ पेर खोच चुकी है इसलिए आपको हजाने के तौर पर उस लड़की को मुवासा देना होगा किसी के दवाव में आकर किसी को कुछ दे देना हमारे उसलों के खिलाफ है बीड़ू हाँ हम अपनी तमाम दौलत आप पर निचावर करने के लिए तया है मिस्टर बच्रंग आपकी दौलत आपको मुबारक हो इसे आप अपनी काली कर्दी तो पर परदा डालने के लिए बचाई रखे मुझे तो सिर्व इता बता दीजे कि आप हर जाना यहां अदा करेंगे या अदालत में प्रिटफल अदालत भी वही फैसला करेगी जो हम चाहेंगे ओ जो शायद आप भूल रहे हैं मिस्से बचरंग यह आजाद भारत की अदालते हैं यहां इंसाफ को कभी-कभी गुम्राफ तो क्या जा सकता है खरीदा नहीं जा सकता यह तुम्हारा चालेंज है बीटफल जी हां मिस्से बचरंग अगर यह मुकदमा तुम जीत गई तो सबसे ज़्यादा खुशी हमें होगी गुट लग बचरंग वगे चाचा एक ना मुकदमा ख़ड़ा हुआ है जिससे हर हालत में जीतना है अफरनी आ जाएए तुमाम हालात और वाक्यात को मद्दे नजर रखते हुए अजालत हुक्म देती है कि मौवजे की यह रख्म तीन दिन के अंदर अजा कर दी जाए कौन बबवा नामया ओ क्या लिने आये हैं आप हमने हमेशा तुमारी जीत को फुलों से नहका आया है और आज भी वही शुक्रिया लेकिन शायद आप भूल रहे हैं कि आज मेरी जीत में आपकी हार शामिल है शायद तुम जानती नहीं हम सिर्फ अपनी जीत ही नहीं अपनी हार का भी चश्र मनाते हैं क्या अब आपको यह भी याद दिलाना होगा कि आप मेरे घर में बिन बुलाई मेहमान है? शायद तुम्हे मानूम में हम सिर्फ तुम्हारे घर तक ही नहीं तुम्हारे दिल तक भी पहुचने के रादा रखते हैं शट अप, तमी से बात सरो बास बास, अब हम चलते हैं वक्य अगली मुलाकत में और इस मुलाकत को यादगार बनाने के लिए हम अपना टेलीफोर नमब छोड़े जाते हैं अगर कभी इस नाचिस की ज़रूद महसुस हो तो याद कर लेना डबल टू, डबल टू, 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 वान ये नमबर डारेक्ट्री में नहीं मिलेगा गुट बास अपने आपको बरतीस माँ खा समझते थे अरे एक लड़की से पचाल खाकर अभी तक जिन्दा हो जाओ, चुल्लो बार पानी में जाकर डूब मरो बजरंग, मैं उम्र में तुमसे बहुत बड़ा हूँ इसलिए तुम्हारा लेहाज करता हूँ तुम उसका नाजाइस फैदा मत हूँ जाओ घरबे जाके अराम करो मुझे आप तुम्हारी जरूरत नहीं है वकिल चाचा जरूरत है या नहीं यहां हुक्म दादू का चलता है और दादू अभी जिन्दा है दद्दू को मैं समझा दूँगा तुमने जान बुचकर मुझे शिकर्स दिलाई है उस लड़की की नजरों में मुझे जलील किया ला आउट, गिल आउट फो मिया बजरंग तुम गुस्ताफी कर रहे हो उस लड़की ने तुम्हें दीवाना बना दिया है तुम दद्दू की नजरों में मुझे गिराकर उस लड़की को मेरी जगल आना चाते हो लेकिन मैं तुम्हारी ये चाल काम्याब नहीं होने दूँगा ए बुढ़ाओ अगर तु हमने शिकायत लेकर दद्दू के पास कहे तो हम तो का जिन्दा नहीं छोड़ा आप समझाओ पुजागर सिंख अरे वकील बावू पाह लागी जीते रहो आओ बैठो मेरे साथ चाचा सेवा तो आप लोगी जिन्दी पर करनी है कर आपनी बीवी बच्ची से तो मिलना है उन्हीं से मिलाने तु ले चल रहा हूँ तुम्हें आओ बैठो और जाचा सब कैसा है चलो ड्राइवर तुम सब खुने हो तुम सब खुने हो मेरा पती भुनिया जाचा मेरी चान्ती को काँ जैफा जाटा मेरी चांती पागल कैसे हो गई जागर सबसे काम लो अपने ओपर काबू रखो जब तुम सरकारी गवाँ बने तो बजरंग ने जबरदस्ती तुम्हारी बीवी और बेटी को अपने काबू में लेना चाहा चीना जप्ती में तुम्हारी बच्ची बीच में आ गई और अपनी जान से हाथ दो गएठी कल दद्दू और बजरंग हमेशा की तरह बजरंग के बाप की समाधी पर जाएंगे और तुम रास्ते में उनका इंतजार करोगे अगील साब फकीरों में बाटनी के लिए सोसो की नोट अलग रख लिए ना जी दद्दू अज का दिन माई बाप की बहुत यादा बढ़े देते अरे अमने दिल से पूछ हम कैसे कलेजी पर पुथर रख की बढ़े तु सब का है बेटा कर दद्दू नहीं होगा तु का करेगा आइसन मत बोड़ द्दू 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 बढ़े लोगो द्दू इस संसार में कुछ सापास्तीन में हाथ बनके रहते हैं उनसे चोकन न रहना जो बहुत मीठा बोलते हैं वो अक्सर जहर उगलते हैं उनसे बच ददू ददू दीवन करने वे लंकी है आधमी तू दू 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 दू। इस सच कौ आशु मोजी निवो रादी है। शरिष्टर घंस सुट जिता आया मिलाई मोज नाद मोज जाने हो जी पमी इन वह दो हीत हुग दो प्रीट हुगा तो हिमाद शाम का एफ बब बादी इंव दो याफ दो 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 कि आया कि अधिक है कि अधिक है कि अधिक है बजराइब ऐसे वी कौन से जूरूरी काम था जो तुमने गद्दू की चिता किया आप छंटी होने का इंसदार नहीं किया दद्दू कहा करते थे कुछ काम ऐसे भी होते हैं जो चिता कि आप ठंडी हो जाने से पहले नित्ताय जाने चाहिए पिठे मैं कुछ समझा नहीं इसलिए तो यहां लाया हूँ उस दिन जब उजागर जिल से छुटा तो जिल के बाहर तुम्हारी गाड़ी मौज़ू थी अना उसके बाद उस गाड़ी को उस पागल खाने के बाहर भी देखा गया जहां उजागर की पत्नी बिटे तुम मैं वो शायद तुम उजागर को यह बताने गये थे कि उसकी ग्रिफ्तारी के सत्मे से उसकी पत्नी पागल हो गई थी और उसे पागलपन में उसने अपनी मासुम बेटी का गला खोड़ दिया हाँ हाँ बजरंग मैंने उसे सब कुछ सथ सच बता दिया था और उसी खुशिन उजागर ने मुझ पर वो गोली चलाई जिसका निशाना दद्दू बने इसलिए मैंने उसी वक्त तु सरामदादे को गोली मार दिया लेकिन चाचा तुम तो हमेशे कहा करते दे कि तुम अपने दुश्मन को तमशों से नहीं अपने दिमाग की माल मारते हो थीरू गुमानने के तुम्हारे दिमाग की पैदापर थी और अब तुम्हें इस धक्ती पर बोच बन गए हो मैं आपके लिए दुद्दू लेक क्या आता हूँ आप इधर बैठके टीवी देखो एक अवश्क सुचना सुनिये जैक नाम का इक खतरनाक मुच्रिम जो मासूम बच्चों को उठा कर ले जाये करता था और उन्हें बड़ी निर्ममता से माट डाला करता था कल रात जील तोड़कर भाग गया यह है उसकी तस्वीर अगर किसी को दिखाई दे या पता चले तो फॉरन पुलिस को खबर दे चली फोन नंबर 2929 मुन्ना हेलो मामी आप दूद्दी के सो जाएए आज मामी देर से आएगी हाँ मुन्ना प्लीज मुन्ना प्लीज मुन्ना मुन्ना तोहरे यह दूद्दी मुन्ना प्लीज़ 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 मुन्हारा मुन्हारा मेरे पास है कन? श्चेक? भाइ चांड़ाख मेपकू नही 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 जुझ श्चेक मेधमना? अज़ा बाष्ट कहते बर्बगori तुन्हारए पच्चे के बुझे, तुकुरे तुमेट नहीं पल्पिस आज मैं आपको बचन देती हूँ, मैं आप तोनों की सिंदिगी में कभी नहीं आउंगी, कभी नहीं आउंगी हलो हलो किसका फोन था? पता नहीं, कोई बोला नहीं पता पता नहीं आता भीयाया YOURS बच्चा, मेरा बच्चा, मेरा बच्चा तो मारा बच्चा इसंब कोई स्वाल बाद पुछना, मेरा मुन्ना को पुछा लो नहीं तो समेथा की उसे माह डालेगा तक उसे माघा लेगा ये सभे तक उसे मूदा लेगा भाजाो, भाजा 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 होश मेआ भाजाो, भाजाओ, भाजा ककुछ तुम्हारे भच्छे नुहाँ क्यों को धेश मुदू, मामी, भस्टव नदो अभी तक जैक नहीं मिला, एक घंटे से जग बाजो हराम को बज़े जैक चाहिए, जल्दी जैक मुझे जैक चाहिए जिन्दा दो घंटे से ज़दा वक्त लग्या न, तुम लोग जिन्दा ने बजोगे जैक को जनते हो जैक, वो की जैल में बाते है जैक को जोड़े का बाते है आई के उच्वे मुझे जैक का बता नहीं, जैक चाहिए फॉरण जैक जैक पाट्सी वाँ जोड़ी का माल घरीचता है न, उसको मालूम है मेरे को क्या बाते है रोबर्ट का मालूम आएगा वह जैक का तो पड़ा कहा रहता है वो रोबर्ट जैक की बेन का याँ है जैक की बेन एक रंजी मैरे सुदोर की रंजी जैक कहा है जूब को मेरे जैक कहा है मेरे जैक को मालूम होगा रहे जैक की का बाते है इस शहराब खाली में काम कर दिया है रिसावरे, जयक के साथ शेहर चोड़के बाख जाने वाली है जयक बरो दूम जयक जयक कहा है? नहीं मालूम जयक कहा है? नहीं, बरो मालूम जयक कहा है? जयक कहा है? जयक कह पता चल गया है, बजरंग कहा? मड़े लेंड, पॉटेज नमर छे मड़े लेखो नए! कोई उस पर हाथ नहीं उठाएगा मैं आ रहा हूँ पेज रोल बेज रोल जयक कहा है? जयक कहा है? हुआ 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 ह के लुञाओ के वुञां थामगा थार की वसे फिर रदाओ को वजा हमा थाओ कि बाले था रधाओ को सहा है है हुआ है । कर दो बाई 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 पर दोजार दोग कर दो गला झाल हर ओॉ थाझ और कि अुर शुल वज benefiting आप टकलत अपद्ट वग पिन गार मु god छूप इ स Jorge jis उना मुना, मुना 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 वोजद रिकाया! वोजू, बना! बना! बच्चंग! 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 तुम नेकी जान की गीमत चुकानी आयो जिसन बाजार में बहुत बिक्ते हैं वावना तौलत और ताकत और खरीद भी कह सकते हैं मैंने तुम्हें खरीदने की नहीं जितने की कोशिश किये तुमने मेरे दिल की वो धरकन जगा दी जिससे मैं बेगाना हो गया था धरकन प्यार तुम जैसे आदमी को इस सबसे क्या लेना छोड़ो ये धको उसने बाजी आओ आगे बढ़ो चुकि तुम जैसे आदमी का इतना बड़ा ऐसान अपने सर पर लेकर जीना नहीं चाहती है आओ बहुत नफरत करती हो न मुझसे बहुत नफरत करती हो मुझे बहसी दरिंदा समझती हो लेकिन तुम शायद भूल रहे हो beautiful ये कल्यूग है और कल्यूग के हर गली पाप की गली होती है चारों तरफ सिर्ब नफरत पी नफरत है या इनसान तो पैदा होता है लेकिन उसकी परवरिश शैथान की गोब में होती है क्योंकि आज का भगमान है ताका, दोल, ध्यवानियत इनसान तो मैं धी पैदा हुआ था, मेरे अंदर भी पैदी धरम था, लेकिन तुम्हारे इस दुनिया ने मुझे, आज ये मुझे रिम कच्छोला पैना दिया आज भी मेरे अंदर जाकर देखोगी न, तो एक मासूम, भुला भला बगुआ मिलेगा, इसकी कुल काइनात, उसका बाप था, उसकी माँ थी पूरे गाँ में चुछवात पिरत है, अरे अब जवाब काहे नहीं देव, हम पूछत है काहे उ बसंतिया के पीछे उके दुम बना पिरत है, काहे बोलत नहीं अरे भगुआ की माई、 इस तोरा से सर्मात है ना अए दलिया, ओसे सर्मात है, जाओन इंका हगे मुत्ध ही किसी खाई बोल दे भगुआ, इमनाध कार बोल दे बोल दे ynहीं हाओ, तो हर बाप तोरा के साथ है अब बसंतितना हमान कराई दे का? हाँ, बहुत नहीं हैं अमका उसे ठेर तो में तरह ठादी का है घाती भी आ आराम अरे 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 बिटुआ बबुआ का भाई अरे बबुआ बबुआ आखे तो खोल बबुआ बबुआ ये का भाई बबुआ लेव आखी खोल दिया अब तहां लगन कराईते है जमी तरह अब उसे तो हर्टु अलबाजी है तो भाग से कहा जातो तहां जमाना आएगा लड़का आपन शादी का बात खुदे करे लागन माबाब से बबुआ के सगाई किये तो इस्ते जोर का तूफान आई जवनो दिन शादी किये तो जमीने फाट पड़ी अरे कौनों मिठाई लिठाई का बंचता अरे बबुआ देखा तो क्या आई बाए बाबुआ बाबुआ ददू ददू ओ बबुआ आए बाबुआ ददू आई का सबड़ी अरे बाबुआ अरे बाबुआ ददू पड़ी के बच्चे जितना छोड़ गए थी आई तो आए तो वावी आई अरे अरे ना नहीं हमले पास भाईट वता तो दादा का दूसरा जनम हो थे दूसरा जनम कर से कोई सब n तुम लोगों का अपकी ना इंसाफी करोगे तो आथ निकाल के गटर में भेंग देंग देंग दू अपकी कोलो बात होए तो कहीं दियो हमार पबुआ है गया हमा जोन दिन सहरमाई गवा अरे आख तो आख दो पंद्रा साल बाद दर्दू खार लोटे थे हमें क्या मालूंत दर्दू शहर में करते क्या थे उनके तुष्मनों अपने आखो से देखने के बाद हमसे परताश नहीं हुआ चुन चुन कर उन कातिलों का खत्म करने के बाद एक किसांके बेटे ने हल छोड़कर हमेशा के लि जिस दिन तुम्हें पहले बार देखा तो मुझे मरी बसंदी याद आ गए और कोई बबो अपनी बसंदी के उखरिद नहीं सकता और नहीं उसे रुसवा कर सकता है एक बात याद रखना मैं तुम्हें जीतने की कोशिश करता रहा करता रहूंगा और अगर जीत न सका तो खुद को आर जाओंगा अपनी सफाय में मुझे कुछ और नहीं कहना बच्चे के नाँ जी रोहित बच्चे की पिता के नाम बुझे बावना जी मैंने कोचह बच्चे की पिता का का नाम क्या है बजरांगी जिया बच्चे के पिता का नाम है बजरा लीजी ऐसा ही कर दिखिए क्या सुझ रही हूं भाईया ठीक कहते थे बाप का नाम ना हो तो बच्चे के नाम के साथ हमेशा गंदी गाली जोड़ती जाती है आज तुम्हें मेरी बेटी के नाम से वो गंदी गाली नोचकर अपना नाम लगा दिया है यह तुम्हारा एक और आहसान है मुझ पर प्यार में आहसान नाम की चीज़ नहीं होती है वावना यह सच है कि मैंने तुमसे ठूट कर प्यार किया है लेकिन इस प्यार का बदला मैंने तुमसे कभी महा नहीं भावना मैं जानता हूँ, वह दिल से होता है, मजबुरी से नहीं, मजबुरी से सिर्फ सौधा होता है, और मुझे प्यार में सौधा मुझे नहीं है, भावना बच्रण, तुम्हें अबित्द कुछ शक्स का नाम नहीं पूछा, जिसकी यादों पर मैंने तुम्हारा प्यार कुर्बान कर दिया है, मेरे लिए इतना ही काफी है, के मुन्ना तुम्हारा बेटा है, तुमने उसे जनम दिया है, प्यार ने तुम्हें बहुत महान बना दिया है, बच्रण, अब शास्रों के मताबिक, मेरे हिसे में भी साथ जनम लिखे है, तो मैं आगे छे जनम में वो मुझे तुम्हारी दासी बनाए इस जनम में तो मैं तुम्हे प्यार तु नहीं दे सकती तुम्हारी पूजा जरूर करूगी और आज मुझसे पूछो ना पूछो लेकिन मैं तुम्हे अपने बेटे के बाप का नाम जरूर बताऊंगी मेरे पहले और आखिरी प्यार का नाम है रभी मलोटा, CBI ओफिसर पीचर, गुद्मानियों पीचर लेकिन देविलाल ये मैं कैसे यकीन कर लूँ कि जो कुछ तुम कह रहे हो वह सच है ओफिसर, मेरे बदने जहर धल चुका है और मैं चंदगड़ियों का महमार हूँ बंबई से तुम्हें गुआ बुलाकर मैं जूट नहीं मूलूँगा मैंने तुम्हें बजरंग की और्गनाइज़ेशन के उस सारे रास दिये है जिससे तुम बजरंग को फांसी के फंदे तब पहुचा सकते हो बादा करो ओफिसर, कि तुम मरने वाले की आखरी खाहिश जरूर पूरी करोगे बजरंग को फांसी दिलाओगे फांसी तुम्हें और तेज ही ऐसी होती है मेरे दोस्त और बजरंग तो क्या बात है वह बजरंग सबको यह शिकायत है कि आज कर तुम आर्गनाइज़ेशन में कोई दिल्चस्पी नहीं लेते और वह भी एक लॉंडिया की खातो रहा है खबरतर उसके बारे में कुछ कहातो अनाय नाय बजरंग जाने दोचे बच्चा है डरसल बाबू यह कह रहा था कि बिजनस और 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 अरत दो अलग अलग चीज़े हैं बजरंग आज से हम तुम्हें अपना चीफ मानने से इंकार कर दो आज से हमारा चीफ शेष नाप मैं खुब इस जिन्देगी से तंग आ गया हूँ मेरे सर से काटो का ताजी तरने का बहुत बहुत शुक्रिया God bless you मगर इस जर्म की दुनिया का ये उसूल आफिका बनाया हुआ है कि यहां आने वाला कफन बांध कर आता है और कफन ओड कर वापिस जाता है अच्छे अबनी मा से कहना पांच मिर्चे जलाकर तेरी नजर उताते परना बजरं की नजर जिस पर पड़ जाए वो जिन्दा घर नहीं पहुचता अच्छे वारे सारे डबर पुलिश है चापने मार गए है और सभी आदमी करफार कर लिए गया है यह कहां किसी की गद्दारी का बगार नहीं हो सकता लेकर सुवाल यह है कि आखिर वो कौन हो सकता दादू और देवीलाल भी मर चुके हैं और हम सब लोग तो यहां मौझूद है तुम लोग अभी नहीं समझें इसका मतलब है बजरंग मुझे बजरंग चाहिए जिन्दा या मुर्दा समझे सर खबर मिली है कि बजरंग आजकल भावन भारत द्वाज के यहां आते जाते देखा गया है तुम पूरी फॉर्स के साथ आओ मैं वहीं जा रहा हूं यहां क्यों रुके यहां अपने एक बहन रहती है आज राखी है ना अरे माधव तु जानता है राखी का त्योहार क्या होता है बहन अपने भाई के हाथ में धागा बांती है और रूह से द्वा मांगती है या परवर्दिगार मेरे भाई की हवाज़त करना और भाई अवे इसकी आउलाद अवे बाई अर्या अवे घढ खना ए्यास एा न एसित. एता एम जी ए एमẵ skब अए एमा एम suscept斯, एम जी! झा की एम आ वनना प्या ऑनाम ऐंक बख्या उ posters कि requirements सअच्य मसलमान चान हार सकता है को कंछ नहीं बैण पैया मैं बैण बैया बैण बैण दोगा प्रह्ट्र मंहें Jamach पढ़ मी आपान। लुक्जाब एसरेंग, युर अंद अर्स्त पेसाय बादरि आज हमार प्यार खत्रमा है, हमने सर पे आज, खुन सबार होई गया है, आज हमका रोप मत ठेड़ो बजरण, अब तुम खानून से नहीं बचपाऊगे ऐ सहे बादूर, आज तुम अबने कानून के सारे तोप खाने हमने सीने ते खली कर दो तो भी आज पववा को रोक नहीं पाऊगे रोक जाओ बजरंग रोक ना, खबना यह क्या है तुम क्या जरूती पानून अजरून कभी जाने की आप किसे खुली चला रहे हैं थे उस पर जिस्ते आप खिर लजा इस बच्चे को अपना नाम देकर तुमाज के रहसे में चेश बला दिया और अब भी आप थे कि भादना को बच्चाने के लिए चा रहा है उन दोनों की जान खत्रे में है रवी चलो, मैं तुम आपसपर ले चलता हूँ रवना अब ले अब अब लोगरा आव बजरंग आव नाना ना पहले जरा अपने चारों और तो देख लो बजरंग तुम्हारे ही सेवक, तुम्हारी सेवा के लिए, हाथों में बंदूक लिए, बेशबरी से इंतजार कर रहे हैं हाँ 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 शेशनाग, बच्चे और भावना कुछोड़ दे इस दो कोड़ी की लूंडिया को छोड़ दे खामोश एस हर राफा की खातिर, तुम पुलिस के कुट्टे बन गए जो एक पुलिस आविसर के नाजास बच्चे की माह है अपनी मौत को आवाज मत दे मौत को तुमने आवाज दी है बजरन इस पुलिस गीरा खेल की खातिर बोन जाला हरांता देखो कर पातिर फबस्टेताए अरुगा पाटिख और ये ले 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 कार्वा है कर दो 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 कर दोब दो कि दिव le अ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो लो! लो! पाप्राश को अच्छा हुआ जद तुम भी आ गए खबरदार अब मैं तुझे जिन्दा नहीं चोड़ूंगा जिन्दा नहीं चोड़ूंगा कर दो! वे मैमी! मुनो, मुनो, मुनो! पेः, यब जया का बेटा. पुल मैंसे इमाँ. करता रहूंगा, और अगा जितना सका, तो खुद को आर जाओंगा, और अगा जीतना सका, तो खुद को आर जाओंगा. करता रहूंगा, और अगा जीतना सका, तो खुद को आर जाओंगा.